हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलिए आप सबके इतने सारे प्यार और कमेंट्स देखने के बाद मैं लेकर आ गई हूँ Flash Season 3, जिसका आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ एपिसोड नंबर वन। तो इससे पहले जो लोग भी आए पहली बार मेरे चैनल पे, मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि मेरे चैनल पे जब भी वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए फटाफट हम लोग देख लेते हैं कि Flash Season 2 के आखिर में हमने देखा था कि कैसे Flash यानी Barry टाइम ट्रेवल कर कर अपने पास्ट में जाकर अपनी मां नोरा को बचा लेता है। और फिर इसी के साथ अब शुरुआत होती है Flash Season 3 के एपिसोड नंबर वन की, जिसके पहले ही सीन में हम Barry को जिटर कैफे में देख पाते हैं, जो कि आयरिस से बात करने की कोशिश कर रहा होता है, क्योंकि टाइम ट्रेवल में हुए बदलाव की वजह से इस समय में आयरिस Barry को नहीं पहचानती है। तो ये अचानक से टीवी पर न्यूज़ आती है कि एक बार फिर से सिटी में राइवल वर्सेस किड Flash की झड़प शुरू हो चुकी है। देखते हैं इस बार कौन किस पर भारी पड़ता है, जिसे देखते ही Barry फौरन से उस जगह पर पहुंचता है जहां Barry देखता है इस वक्त के किड Flash और राइवल नाम के एक शख्स के बीच में जमकर लड़ाई छिड़ी हुई है। और यहाँ मौजूद ऑफिसर से हमें पता चलता है कि ये तो इन दोनों का रोज का काम है, ये शो करना कि कौन किससे ज़्यादा बेहतर है। जिसके बाद कि अब Barry वापस से कैफे पहुंचता है और इस बार किसी तरीके से बहाना बनाते हुए आयरिस से बातचीत करना शुरू कर देता है। और कुछ देर बातें करने के बाद Barry आयरिस को अगले दिन मिलने के लिए पूछता है। तब इस बात पर आयरिस भी Barry के साथ मिलने को तैयार हो जाती है। और फिर अब Barry सीसीपीडी जाता है, जहां वो इस वक्त भी एक फॉरेंसिक साइंटिस्ट की जॉब करता है। तो ये कुछ देर बाद Barry कैप्टन मेज से आज हाफ डे की छुट्टी लेकर वहां से निकल जाता है और फिर खाना का पैकेट लेकर शहर से बाहर एक खाली फैक्ट्री में पहुंचता है, जहां अब हमें एक पास्ट की क्लिप दिखाई जाती है, जिसमें कि Flash अपनी मां नोरा को एबोट से बचा लेता है और एबोट को अपने साथ इस जगह पर लाकर कैद कर देता है। और अब कहानी प्रेजेंट में आती है, जहां Barry एबोट के लिए खाना लेकर आया था, जहां एबोट गुस्से में Barry को बोलता है, ये तुम्हारा असली वक्त नहीं है, सिर्फ एक फिक्शन है जिसे तुमने अपनी मर्जी से टाइम के विरोध जाकर क्रिएट किया है, जिसे हम Flashpoint कह सकते हैं, जो कि बहुत जल्द हम दोनों को ख़त्म कर सकता है। इसलिए अभी भी वक्त है, हमें सब पहले की तरह ही करना होगा। जवाब में Barry बोलता है, हाँ तुम्हें तो मेरी कैद से बाहर निकलना है ना, इसलिए ऐसी बेतुकी बातें कर रहे हो, पर मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा। तब हंसता हुआ एबॉट बोलता है, अगर ऐसा है तो इस वक्त Flash के रूप में तुम क्यों नहीं यहाँ हो, कोई और क्यों Flash है इस वक्त में? और देखना बहुत ही जल्द तुम मेरे पास वापस से भीख मांगते हुए आओगे, ताकि मैं तुम्हारी माँ को वापस से मार दूँ और चीज़ों को नॉर्मल कर दूँ। जिसे सुनकर अब Barry गुस्से से इस वक्त यहाँ से निकल जाता है और फिर अपने घर चला जाता है। तब हम व्यूअर्स को यहाँ पता चलता है कि ये फ्यूचर वाला Barry टाइम ट्रेवल में छेड़छाड़ कर पिछले तीन महीनों से इन्हीं लोगों के साथ रह रहा है और काफ़ी खुश भी है। तो अब अगली सुबह बैरी अपने पेरेंट्स के साथ ब्रेकफास्ट करते हुए उन्हें आयरिस के बारे में बताता है कि फाइनली उसने आयरिस से बात करी और आयरिस भी उसके साथ लंच पर जाने को तैयार हो चुकी है। तो ये अब आगे के सीन में हम देखते हैं बैरी अपने रोज़मर्रा की लाइफ में अपने जॉब यानी सीसीपीडी पहुंचता है। तब कैप्टन मेज गुस्से में जोई को ढूंढ रहा होता है, क्योंकि फ्रेंड्स जोई इस वक्त में एक बहुत ही लापरवाह और शराबी ऑफिसर था जो कि कभी भी वक्त पर सीसीपीडी नहीं पहुंचता है। तब बैरी फौरन ही जोई को कैप्टन मेज की सजा से बचाने के लिए जोई के घर जाकर उसे अपनी सुपर स्पीड से तैयार कर सीसीपीडी लेकर आ जाता है। अब जैसे ही जोई का नशा थोड़ा उतरता है वो बैरी को बोलता है, तुम फोरेंसिक साइंटिस्ट, मैं देख रहा हूँ तीन महीनों से तुम मेरे इर्द गिर्द ही क्यों मंडरा रहे हो, तुमको और कोई काम नहीं है? तो फ्रेंड्स अब इस सीन को देखकर हम व्यूअर्स को ये समझ में आ जाता है कि इस वक्त में सिर्फ बैरी के पेरेंट्स ही उसे पहचानते हैं और बाकी सब अपनी अपनी अलग लाइफ में व्यस्त होता है। तो इनकी बातों के दौरान ही यहाँ आयरिस भी सीसीपीडी बैरी को लंच के लिए पिकअप करने पहुंचती है, जिसे देख जोए आयरिस को बोलता है, तुम्हें यह शोभा देता है क्या कि मेरे कलीग्स के साथ डेट पर जाओ? जवाब में आयरिस अनमने भाव से बोलती है, ओ आप अभी तक इस जगह पर जॉब भी करते हैं, मुझे तो ये मालूम ही नहीं था। तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये है कि इस वक्त में आयरिस और जोए के संबंध भी कुछ ठीक नहीं है। अब आगे रास्ते में जाते वक्त आयरिस बैरी को बोलती है, पता नहीं क्यों मैं तुम्हारे साथ कुछ अलग सा कनेक्शन महसूस कर रही हूँ, ऐसा लग रहा है कि कई वर्षों से मैं तुम्हें जानती हूँ। तब मुस्कुराता हुआ बैरी बोलता है, हाँ मुझे भी ऐसा ही महसूस हो रहा है। और इतना बोलते ही हम देखते हैं कि बैरी के दिमाग से आयरिस की कुछ यादें मिट जाती है कि तभी वहाँ पर एक फीमेल ऑफिसर आकर बताती है कि Flash और राइवल की एक बार फिर से लड़ाई शुरू हो चुकी है। तब बैरी फौरन ही आयरिस को फिर मिलने का बोल Flash और राइवल की लड़ाई वाली जगह पर पहुंचता है, जहां इस बार राइवल Flash को हरा कर उसे एक ऊंची बिल्डिंग से नीचे डस्टबिन में फेंक कर वहां से भाग निकलता है। अब जैसे ही बैरी इस जगह पर पहुंचता है तो वो गिरे हुए Flash के पास जाकर उसका मास्क हटाता है तो वो और कोई नहीं फ्रेंड्स बल्कि वैली होता है। तो ये अब आगे अपनी मदद करने के लिए वैली बैरी को लेकर अपने घर पर आता है, जहां बैरी को पता चलता है कि जोए के लापरवाह और शराबी नेचर के कारण आयरिस और वैली यहाँ जोए से अलग इस घर में रहते हैं। तो ही अब आगे बैरी वैली से उसके Flash बनने की स्टोरी को पूछता है। जवाब में वैली बताता है Flash से पहले वो इलीगल कार रेसिंग किया करता था, पर एक दिन कार रेसिंग के दौरान वैली की गाड़ी पर एक लाइटनिंग थंडर आकर गिर पड़ी, जिसकी वजह से कि वैली नौ महीने तक कोमा में रहा और फिर जब इसे होश आया तो इसके पास Flash की पावर आ चुकी थी। तो ये आगे ये तीनों डिस्कस कर रहे होते कि आखिर राइवल को रोका कैसे जाए। तब आयरिस वैली और बैरी को बताती है कि हमारी मदद सिर्फ सिस्को रिमोन कर सकता है। तो अब एंट्री होती है यहाँ इस समय के सिस्को की, जो कि इस वक्त का एक मिलेनियर के साथ साथ अमेरिका का सबसे अमीर शख्स भी है, जिसने कि स्टार लैब को खरीदकर इसका नाम रेमन इंडस्ट्री कर दिया है। अब आगे आयरिस सिस्को से उसकी मदद करने बोलती है, पर यहाँ सिस्को अपनी अमीरों वाली ईगो दिखाते हुए इनकी मदद करने से मना कर देता है। तब बैरी यहाँ सिस्को की कुछ पुरानी बातों को याद दिलाते हुए बोलता है, मुझे मालूम है आप एक नेक इंसान हो, लोगों की मदद करना आपको पसंद है। तब सिस्को चौंक जाता है और बैरी से पूछता है, आखिर तुम हो कौन और मेरे बारे में इतनी पर्सनल चीज़ें तुम्हें कैसे मालूम है? जवाब में अब बैरी मुस्कुराता हुआ बोलता है, बस यूं ही आपके किसी इंटरव्यू में यह सुना था। अब इतना बोलते ही बैरी की माइंड से सिस्को की भी कुछ यादें मिटना शुरू हो जाती है। तब फौरन ही बैरी यहाँ से एबॉट थॉन के पास जाता है और अपनी याददाश्त जाने वाली बात उसको बताता है, जिस पर कि अब एबॉट थॉन बोलता है, मैंने तो पहले ही बताया था न्यू टाइमलाइन क्रिएट करने का हर्जाना तुम्हें भरना ही पड़ेगा। अब जितनी ज़्यादा तुम अपनी पावर का इस्तेमाल करोगे तुम चीज़ें उतनी ही जल्दी से भूलते जाओगे और एक दिन तो इसी समय में परमानेंट के लिए रह जाओगे, बाकी सारी अपनी पुरानी यादों को भूल कर ये भी तुम भूल जाओगे कि तुम कभी Flash भी थे। जिसे सुन अब कुछ सोचता हुआ बैरी वहां से फौरन ही निकल जाता है और अपनी असली पहचान यानी कि Flash के रूप में वैली और आयरिस को लेकर रेमन इंडस्ट्री पहुंचता है और अपनी पूरी सच्चाई इन तीनों को बता देता है और साथ ही Flashpoint के बारे में भी इन सभी को डिटेल में समझाता है। तब आयरिस बोलती है, ये हमें अभी तुम क्यों बता रहे हो? जवाब में बैरी बोलता है, क्योंकि मेरे पास वक्त बहुत ही कम है और जाने से पहले मैं तुम लोगों की मदद करना चाहता हूँ राइवल को रोक कर, जैसे कि मैं अपने वक्त में अपने दोस्तों के साथ मिलकर बुरे मेटा ह्यूमन को रोकता हूँ। और साथ ही अब बैरी इधर उधर देखता हुआ बोलता है, हमारी टीम की एक मेंबर अभी भी मिसिंग है। तब बैरी फौरन ही सिस्को के पीसी के जरिए इस वक्त की कैथलीन स्नो की लोकेशन निकाल उसे किडनैप कर कर यहाँ लेकर आ जाता है। तब ये सब देखकर आयरिस बैरी को साइड में लाती है और फिर बैरी से बोलती है, ये सब जो तुमने बताया, क्या तुम्हारे वक्त में मैं यानी आयरिस और तुम्हारे बीच कुछ रिश्ता है क्या? पता नहीं क्यों जब से तुमसे मिली हूँ ऐसा लग रहा है जैसे मुझे मेरी सारी खुशियाँ मिल गई है। तब मुस्कुराता हुआ बैरी हाँ में सिर हिलाता है। अब इन दोनों की बातें यहाँ आगे बढ़ ही पाती कि सिस्को इन्हें वापस से बुला लेता है, जहाँ कि अब आगे सिस्को और कैथलीन मिलकर राइवल का लोकेशन मालूम कर बैरी और वैली को बताते हैं, जिसे सुनते ही फौरन ही बैरी वैली के साथ राइवल के लोकेशन पर पहुंचता है, जहां बैरी अपने कुछ मूव्स वैली को इस्तेमाल करने के लिए बताता है ताकि वो राइवल को आसानी से हरा सके, क्योंकि अगर यहाँ अभी बैरी ने अपनी पावर को इस्तेमाल करी तो उसकी याददाश्त और भी तेजी से खत्म हो सकती थी। तो अब आगे राइवल वर्सेस किड Flash की एक ज़बरदस्त वाली फाइट शुरू हो जाती है। तो इस बात की खबर आयरिस सीसीपीडी को भी दे देती है।
तो इधर यहाँ पर बैरी के मूव्स को अपनाकर वैली राइवल को हरा देता है और खुश होकर बैरी को इशारा कर रहा होता है।
कि तभी वहाँ राइवल अचानक से उठ जाता है और वैली के पेट से एक लोहे की रॉड को आर पार कर देता है, जिससे वैली वहीं पर बेहोश हो जाता है, जिसे देख राइवल सिटी को बर्बाद करने के लिए वेदर को अब कंट्रोल करके दो दो साइक्लोन को क्रिएट कर देता है। तब यहाँ आखिरकार अब पूरे शहर को बचाने के लिए बैरी को अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करना ही पड़ता है, जिसके लिए बैरी अपने फुल स्पीड से साइक्लोन के अपोजिट डायरेक्शन में घूमकर साइक्लोन को शांत कर देता है और फिर एक जोर का पंच आकर राइवल को दे देता है, जिसके बाद अब हम बैरी को देखते हैं कि उसकी यादें और भी तेजी से मिटना शुरू हो जाती है। तब यहाँ हम राइवल को देखते हैं जो बैरी के पीछे से आकर उस पर हमला करने ही वाला होता है कि तभी यहाँ एन बख्तर जोय आकर राइवल को शूट कर कर उसे मार देता है। तो अब आगे बैरी वैली को लेकर रेमन इंडस्ट्री पहुंचता है, जहां वैली की चेकअप कर कर कैथलीन इन सभी को बताती है कि अब वैली स्पीडस्टर नहीं रहा। तब आगे अब हम बैरी को देखते हैं जो मायूस होता हुआ बोलता है, मुझे तो लगा था टाइम में छेड़छाड़ करने से उसकी ज़िंदगी और भी बेहतर हो जाएंगी, पर ये तो पहले से भी और बदतर होते जा रही है। और फिर अब आगे बैरी आयरिस से मदद मांगता है और सीधे उसे अपने पेरेंट्स के पास ले जाकर उन्हें गले लगाते हुए अपना ध्यान रखने बोल वहाँ से निकल जाता है। और फिर अब चूंकि बैरी एबॉट की लोकेशन तक भी भूल चुका था, इसलिए उसने आयरिस को पहले ही ये सारी चीज़ें बता दी थी, इसलिए अब आयरिस बैरी को लेकर एबॉर्थॉन के पास पहुंचती है, जहां पे एबॉर्थॉन बैरी की ऐसी हालत देखकर हंसता हुआ बोलता है, वैसे तो मुझे मालूम है कि तुम्हें मुझसे क्या चाहिए, पर मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूँ। तब यहाँ भावुक होता हुआ बैरी एबॉर्थॉन से रिक्वेस्ट करता हुआ बोलता है कि वो उसकी माँ नोरा को मारकर टाइमलाइन पहले की तरह नॉर्मल कर दे। जिसके बाद अब यहाँ हम एबॉर्थॉन को देखते हैं जो कि बैरी की मदद करने को तैयार हो जाता है और फिर बैरी को लेकर यहाँ से उसके बचपन वाले वक्त में जाकर उसकी माँ नोरा की जान ले लेता है और फिर बैरी को उसके वक्त में छोड़ता हुआ एबॉर्थॉन भी अपने वक्त में वापस लौट जाता है। अब आगे जैसे ही बैरी अपने वक्त में आता है, फौरन ही घर के अंदर जाता है और वैली को गले से लगा लेता है और फिर आयरिस के बारे में पूछता है। तब बैरी देखता है आयरिस का नाम सुनते ही जोए गुस्से में वहां से चला जाता है। तब बैरी शौक होकर वैली से पूछता है, क्या हुआ? जवाब में वैली बोलता है, तुम भूल गए बैरी, आयरिस अब हमारे साथ नहीं रहती है और जोए और आयरिस की तो आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती है। अब ये सुनते ही बैरी यहाँ एक बार फिर से मायूस होकर बैठ जाता है। ये सोचता है कि आखिर अब उसने पास्ट में ऐसी कौन सी चीज़ें बदल दी जिससे कि प्रेजेंट में ऐसा असर पड़ा है। तो ही अब एपिसोड के आखिर में हम राइवल को देखते हैं जो कि अपनी पत्नी के साथ सोया होता है कि तभी उसे एक इंडिविजुअल आवाज़ आती है।
और फिर यह इंडिविजुअल इंसान राइवल के खिड़की पर स्क्रैच करता हुआ एल्केमी लिखता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है।
तो फ्रेंड्स, इससे आगे के एपिसोड ना और भी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो जिसे देखने के लिए आपको कमेंट में लिख लेना है नाइस या नेक्स्ट। इसके साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.